eduseeker में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम एट मेजर ideologies को कवर करने की कोशिश करेंगे, जिसमें हम उनके कंसेप्ट्स को, सेंट्रल themes को, types को, उनके major thinkers कौन कौन से हैं और उनके मेन वर्क्स है वो सारे कवर करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो का एक ही मेन पर्पस है कि आपके फैक्ट्स को कंसोलिडेट करना, और अगर इस वीडियो के ज़रिए आपके फैक्ट्स कंसोलिडेट हो जाते हैं और आपने रियल एग्जाम में एक भी आंसर करेक्ट करके आते हैं इस वीडियो की वजह से, तो भी मैं मानूंगा कि इस वीडियो का जो पर्पस है वो पूरा हो गया। इस वीडियो को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैंने एक काम किया है कि इसमें मैंने कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे हैं, वीडियो के बीच में कहीं छुपा दिए हैं। अगर आपने वो सारे क्वेश्चन के आंसर दे दिए तो आपको ये जो रिवीजन बूस्टर की हमारी ई बुक है वर्थ रुपीज़ टू हंड्रेड वो गिफ्ट में मिलेंगी। तो आपने उन सारे क्वेश्चन का कमेंट करना है, जो सबसे पहले कमेंट करेगा उसी को ये रिवीजन बूस्टर की ई बुक मिलेगी। और अगर आपने हमारी All India Test Series को अभी ज्वाइन नहीं किया तो वो ज्वाइन कर सकते हैं, जो आपको रियल एग्जाम के लिए तैयार कराती है। जो मिस्टेक्स आप रियल एग्जाम में कर सकते हैं उसको अवॉइड करने के लिए पहले ही टेस्ट सीरीज में प्रैक्टिस कर लीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये Quick Revision में बहुत ही हेल्पफुल रहती है। सो इस टेस्ट सीरीज के जरिए ज़्यादा से ज़्यादा मॉक दीजिए। इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर एनरोल कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की आठ ideologies को, जिसको हम थर्टी मिनट्स में कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे Liberalism के बारे में। Liberalism की शुरुआत चाहे सेवनटीन सेंचुरी वेस्ट में होती है, लेकिन ये पॉपुलराइज होता है नाइनटीन सेंचुरी में, और इसीलिए नाइनटीन सेंचुरी को Liberalism की सेंचुरी भी कहा जाता है। Liberalism का जो सबसे कोर प्रिंसिपल है वो है लिबर्टी ऑफ इंडिविजुअल। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर Liberalism के थिंकर्स में एक दूसरे के साथ बहुत सारे पॉइंट पर एग्रीमेंट नहीं होता, लेकिन एक चीज है जिसके साथ वो कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, वो है लिबर्टी ऑफ इंडिविजुअल। इंडिविजुअल की लिबर्टी उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। और दूसरी बड़ी बात यह है, जो अथॉरिटेरियन स्टेट के द्वारा रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती है जिसकी वजह से इंडिविजुअल की लिबर्टी में बाधाएं आती हैं, उसके अगेंस्ट है Liberalism. इस बात का आपने ध्यान रखना है कि Liberalism स्टेट के अगेंस्ट नहीं है, अथॉरिटेरियन स्टेट के द्वारा कुछ ऐसी जो रिस्ट्रिक्शन लगाई जाती है जो इंडिविजुअल की लिबर्टी को कर्टेल करता है, उसके अगेंस्ट है। तो लिबर्टी की बेसिक टीनेट्स क्या है, यानी वो कौन से बेसिक सिद्धांत है जिसकी ये बात करता है। ये मानता है कि man is a rational creature, rational creature है, वो अपने बारे में सोच सकता है, तो इसलिए स्टेट को जो है उसकी लिबर्टी में इंटरफेयर करने की जरूरत नहीं है। सिविल लिबर्टीज़ को प्रमोट करने के Liberalism बात करता है। सिविल लिबर्टीज़ का मतलब है जैसे freedom of religion, freedom of press, कुछ ऐसे जो राइट्स है उसको प्रमोट करने की बात करता है। फ्री एंड ओपन मार्केट की बात करता है जिसमें स्टेट की इंटरवेंशन कम हो, और ये स्टेट को एक नेसेसरी इविल मानता है, जिसका मतलब है कि स्टेट जो है इविल तो है, लेकिन स्टेट जरूरी भी है इंडिविजुअल की लिबर्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो अब आपके लिए ये क्वेश्चन है कि state is a necessary evil किसका ओरिजिनली आइडिया था, उसको कमेंट करके बताएं। अब हम बात करते हैं Liberalism के कोर themes को लेकर कि किस चीज़ को लेकर ये ज़्यादा फोकस है, जैसे कि इंडिविजुअल, फ्रीडम, रीजन, जस्टिस और टॉलरेशन जैसे आइडियाज़ को लेकर Liberalism ज़्यादा फोकस है, ज़्यादा बात करता है। अब हम Liberalism की types की बात करते हैं। Liberalism की तीन types मानी जाती है, क्लासिकल Liberalism, मॉडर्न और नियो Liberalism.
क्लासिकल Liberalism ईगोइस्टिक इंडिविजुअलिज्म में विश्वास रखता है, यानी सोसाइटी से भी ज़्यादा प्रेफरेंस वो इंडिविजुअल को देता है। क्योंकि क्लासिकल Liberalism नेगेटिव लिबर्टी को प्रमोट करना चाहता है, इसको नेगेटिव Liberalism के नाम से भी जाना जाता है और ये नाइनटीन सेंचुरी में फ्लोरिश होता है। वहीं मॉडर्न Liberalism वेलफेयर स्टेट की बात करता है, जिसमें वो स्टेट से ये डिमांड करता है कि इंडिविजुअल की लाइफ को और भी ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए स्टेट को प्रोएक्टिव रोल प्ले करना होगा, स्टेट को इंटरफेरेंस करनी होगी। और इसके साथ क्योंकि मॉडर्न Liberalism पॉजिटिव लिबर्टी की बात करता है, इसे पॉजिटिव Liberalism के नाम से भी जाना जाता है। यह first half of twenty century में जो है मॉडर्न Liberalism आता है। नियो Liberalism बात करता है लेसे फेयर इंडिविजुअलिज्म को दोबारा रिस्टोर करने में, मतलब जो क्लासिकल Liberalism के प्रिंसिपल थे कुछ वैसे ही प्रिंसिपल को दोबारा ये रिस्टोर करना चाहता है। नियो Liberalism वेलफेयर स्टेट के आइडिया के अगेंस्ट है, जो स्टेट इकोनॉमिक एक्टिविटीज में इंटरफेयर करती है या कंट्रोल करती है, ये उसके अगेंस्ट ये चाहता है कि मार्केट को ओपन एंड फ्रीली रहने दिया जाए, स्टेट की इंटरवेंशन उसमें जितनी कम हो सके उतनी कम की जाए। और नियो Liberalism ट्वेंटी सेंचुरी के सेकेंड हाफ में जो है इसका आइडिया पॉपुलर होता है। तो चलिए अब जानते हैं कि अलग अलग types के Liberalism के जो अलग अलग थिंकर्स हैं उनके नाम के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि क्लासिकल Liberalism के थिंकर कौन से हैं, जैसे कि जॉन लॉक, एडम स्मिथ और जर्मी बेंथम, तीन ऐसे थिंकर हैं जो क्लासिकल Liberalism के माने जाते हैं। जॉन लॉक को फादर ऑफ Liberalism भी कहा जाता है, अपने नेचुरल राइट्स के आइडिया के लिए फेमस है, जिसमें उन्होंने कहा था कि स्टेट का काम है कि right to life, liberty and property को किसी भी हालत में प्रोटेक्ट करना। और इनके मेन वर्क है letter concerning toleration, two treatise of government. Adam Smith को फादर ऑफ इकोनॉमिक्स माना जाता है और इकोनॉमिक Liberalism का आइडिया इन्होंने ही प्रमोट किया था। इनविजिबल हैंड का कंसेप्ट इनका बहुत फेमस है। इनविजिबल हैंड का मतलब है कि मार्केट में कुछ ऐसे फोर्सेस होती हैं जो अपने आप काम करती है, जैसे कि किसी कमोडिटी का प्राइस इंक्रीज या डिक्रीज होगा वो डिपेंड करता है सप्लाई एंड डिमांड पर, इसी का मतलब है इनविजिबल हैंड। और उनके जो मेजर वर्क्स है वो है wealth of nations and the theory of moral sentiments. और जर्मी बैंथम को फाउंडर ऑफ यूटिलिटेरियनिज्म माना जाता है। इनके जो मेजर वर्क है वो है an introduction to the principle of morals and legislation और discourse on civil and penal legislation जो अठारह सौ दो में पब्लिश होता है। तो चलिए अब जानते हैं मॉडर्न Liberalism के तीन थिंकर्स, वो है J S Mill, T H Green और Harold J Laski. J S Mill जो है उनके आइडियाज को हार्ट ऑफ Liberalism भी कहा जाता है, क्योंकि ये क्लासिकल Liberalism और मॉडर्न Liberalism के बीच में एक ब्रिज का काम करते हैं। उनके ideas on liberty, consideration on representative government और सब्जेक्शन ऑफ विमेन जैसी बुक्स जो है इनकी फेमस बुक है। टी एच ग्रीन के आइडियाज को डिस्क्राइब किया जाता है एज ए सोशल Liberalism और इनके lectures on the principle of political obligation और प्रोलगोमिना टू एथिक्स जो है इनके मेजर वर्क्स है। एच जे लस्की की बात करें तो ये ऑल पावरफुल सॉवरेन स्टेट के अगेंस्ट है और रैदर ये बात करते हैं पॉलिटिकल प्लूरलिज्म की, और इसी के चलते हुए इन्होंने अपनी थ्योरी डेवलप की थी, वो थे प्लूरलिस्टिक सॉवरेनिटी जो काफी पॉपुलर है। ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स जो है इनका मेजर वर्क रहता है। अब हम बात करते हैं नियो Liberalism के थिंकर की, जिसमें F A Hayek, Milton Friedman और रॉबर्ट नॉजिक जैसे थिंकर आते हैं।
सबसे पहले हम बात करते हैं एफ ए हेयाक की, जो क्लासिकल Liberalism का डिफेंस लेकर आते हैं, यानी वो क्लासिकल Liberalism के कुछ प्रिंसिपल्स को दोबारा रिवाइव करना चाहते हैं। रोड टू सेफ्डम उनकी जो है बेस्ट सेलर बुक थी। इंडिविजुअल एंड इकोनॉमिक ऑर्डर, इसके साथ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ लिबर्टी जैसी इंपॉर्टेंट बुक्स इन्होंने लिखी है। मिल्टन फ्रीडमैन एक अमेरिकन इकोनॉमिस्ट थे, नोबेल लॉरिएट थे और ये भी स्टेट के इंटरवेंशन को इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में कम करना चाहते थे। इनकी बुक है कैपिटलिज्म एंड फ्रीडम, जो काफ़ी फेमस वर्क है। और अब हम बात करते हैं रॉबर्ट नॉजिक की, जिन्होंने लिबर्टेरियनिज्म का डिफेंस जो है प्रोड्यूस किया था, जिसके चलते हुए उन्होंने डिमांड की थी कि स्टेट का जो रोल है वो मिनिमल होना चाहिए इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में और इंडिविजुअल की लाइफ में भी। उनका जो मेजर वर्क है वो है एनार्की, स्टेट एंड यूटोपिया, जो नाइनटीन सेवेंटी फोर में पब्लिश होता है। अब हम नेक्स्ट आइडियोलॉजी की बात करते हैं, वो है Conservatism. Conservatism बेसिकली नाम से ही पता चलता है कि चेंज, रिफॉर्म्स और रेवोल्यूशन जैसी चीज़ों से अगेंस्ट है या परहेज करता है। नाइनटीन सेंचुरी में सबसे पहले इस वर्ड को यूज़ किया गया था और ये फिलॉसफी ऑफ ह्यूमन इम्परफेक्शन मानी जाती है। इसका मतलब ये है, ये मानते हैं कि ह्यूमन जो होते हैं वो इम्परफेक्ट होते हैं और इसीलिए उनको बेहतर बनाने के लिए या उनको परफेक्ट बनाने के लिए हमें जो है किसी तरह का चेंज नहीं करना चाहिए, कोई प्रोग्रेस या रिफॉर्म्स नहीं लेकर आने चाहिए, क्योंकि अगर हम किसी तरह का चेंज लेकर आएंगे, कोई रिफॉर्म्स लेकर आएंगे तो उसमें सोसाइटी में इंस्टेबिलिटी आएगी। अगर सोसाइटी में इंस्टेबिलिटी आएगी तो ह्यूमन बींग्स जो है वो इनसिक्योर फील करेंगे। तो इसलिए उनकी सिक्योरिटी के लिए, उनकी भलाई के लिए यही अच्छा है कि जो timely tested traditions, value, traditional institution चले आ रहे हैं उनको वैसे ही कंटिन्यू रखा जाए, उनको प्रिजर्व किया जाए। Conservatism का जो सेंट्रल थीम है ये ट्रेडिशन को डिफेंड करते हैं। ट्रेडिशन का मतलब है जैसे ट्रेडिशन वैल्यूज होगी, कोई प्रैक्टिसेस होगी या ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस हो गए, उसको डिफेंड करने की बात करते हैं। अब हम बात करते हैं Conservatism के कुछ इंपॉर्टेंट थिंकर की, जैसे कि एडमंड बर्क, माइकल ऑक्शॉट और इरविंग क्रिस्टल इसके मेजर थिंकर माने जाते हैं। एडमंड बर्क फादर माने जाते हैं Anglo American conservative political tradition के। इनके जो मेजर वर्क है वो है विंडिकेशन ऑफ नेचुरल सोसाइटी और reflection on the revolution in France, क्योंकि ये फ्रेंच रेवोल्यूशन के अगेंस्ट थे तो उसके ही चलते हुए उन्होंने ये बुक अपनी लिखी थी। माइकल ऑक्शॉट एक ऐसे Conservatism थे जो पॉलिटिक्स के स्फेयर को लिमिट करना चाहते थे, खास करके वैसी पॉलिटिक्स जो रेडिकल चेंजेस या रेडिकल रिफॉर्म्स लेकर आती है। इनके मेजर वर्क है rationalism in politics and other essay जो नाइनटीन सिक्सटी टू में पब्लिश होता है, और एक और इंपॉर्टेंट वर्क है ऑन ह्यूमन कंडक्ट जो नाइनटीन सेवेंटी फाइव में पब्लिश होता है। अब बात करते हैं इरविंग क्रिस्टल की। इरविंग क्रिस्टल जो है वो अमेरिकन नियो Conservatism के एक इंपॉर्टेंट थिंकर है, इसलिए इन्हें godfather of neo conservatism भी कहा जाता है। इनके दो जो मेजर वर्क है वो है टू चेयर्स ऑफ कैपिटलिज्म और reflections of a neo conservative जो नाइनटीन एटी थ्री में पब्लिश होता है। अब हम बात करते हैं थर्ड आइडियोलॉजी Socialism की। Socialism इमर्ज होता है नाइनटीन सेंचुरी में और Socialism बेसिकली सोशल इक्वालिटी में या इक्वालिटी ऑफ आउटकम में बिलीव करता है। इसका मतलब ये है कि ये चाहता है कि सोसाइटी में इस तरह रिसोर्सेज की डिस्ट्रीब्यूशन होनी चाहिए, किसी के पास बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए और किसी के पास बहुत कम नहीं होना चाहिए। ये जो रिच और पुअर का गैप है उसको मिनिमम करना, अगर हो सके तो उसे एलिमिनेट भी करना। Socialism मानता है सोसाइटी के रिसोर्सेज को प्रोड्यूस करने के लिए जो की रिसोर्सेज होंगे, की इंडस्ट्रीज होंगी, वो सोशल ऑनरशिप और कंट्रोल के अंदर हो गई, जिसका मतलब वो स्टेट के कंट्रोल के अंदर होंगे। इसका जो सेंट्रल थीम है जिस पे ज़्यादा फोकस करता है वो कम्युनिटी पे फोकस करता है, कोऑपरेशन पर, इक्वालिटी पर और कॉमन ऑनरशिप की बात करता है। दो types मानी जाती है मेजर Socialism की, एक है एवोल्यूशनरी Socialism और दूसरी है रेवोल्यूशनरी Socialism. एवोल्यूशनरी Socialism का मतलब है जो सोसाइटी में Socialism को इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं लेकिन स्लोली और ग्रेजुअली रिफॉर्म्स के जरिए करना चाहते हैं, और रेवोल्यूशनरी Socialism में Marxism जैसे सोशलिस्ट आ जाते हैं जो रेडिकली सोसाइटी में चेंज लेकर आना चाहते हैं, कैपिटलिज्म को ओवरथ्रो करना चाहते हैं। अब आपके लिए यह क्वेश्चन रहा कि एवोल्यूशनरी Socialism का फादर कौन है। अब हम Socialism के मेजर थिंकर्स के बारे में जानते हैं। सबसे पहले नाम आता है जोसेफ शम्टर का, जिनकी फेमस बुक है कैपिटलिज्म, Socialism एंड डेमोक्रेसी, जो नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में पब्लिश होती है। फिर एडवर्ड बर्नस्टीन का नाम आता है जिन्होंने एवोल्यूशनरी Socialism पर काम किया है। Then फिर आर एच टॉनी का नाम आता है जिन्होंने एक्विजिटिव सोसाइटी, इक्वालिटी और रेडिकल ट्रेडिशन जैसा बुक्स लिखी है। फिर एंथनी क्रॉसलैंड का नाम आता है जिन्होंने फ्यूचर ऑफ Socialism और Socialism now जैसे इंपॉर्टेंट वर्क लिखे हैं। अब हम बात करते हैं Marxism की। Marxism जो है वो वर्ड डिराइव किया गया है कार्ल मार्क्स से। नाइनटीन सेंचुरी में Marxism जो है इमर्ज होता है और ये पॉपुलराइज किया जाता है एंजल, कार्ल कटस्की और जॉर्ज प्लेखनोव जैसे थिंकर्स के द्वारा। कैपिटलिज्म ने जो ऑपरेसिव कंडीशन वर्कर्स के लिए क्रिएट की थी उसके अगेंस्ट ही Marxism इमर्ज होता है और Marxism Socialism की साइंटिफिक फाउंडेशन रखना चाहता है, यानी Socialism को और भी ज़्यादा साइंटिफिक बनाना चाहता है। मार्क्सिस्ट फिलोसफी का अगर कॉर्नर स्टोर देखें तो एंजल्स के शब्दों में मटीरियलिस्टिक कंसेप्ट ऑफ हिस्ट्री है, जिसका मतलब है वो आइडिया पर नहीं, वो मटेरियल पर जो है वो ज़्यादा फोकस करेंगे कि मटेरियल में चेंज आने से सोसाइटी में कैसे चेंज आता है। इस चीज़ पर Marxism की जो है बुनियाद टिकी हुई है। अगर इसके मेन सिद्धांत की बात करें तो उसमें dialectical materialism, historical materialism, class conflict के डॉक्ट्रिन और थ्योरी ऑफ सरप्लस वैल्यूज आ जाती है। अब हम जानते हैं Marxism की मेन types के बारे में। दो types मानी जाती है, क्लासिकल Marxism और नियो Marxism. क्लासिकल Marxism जो है वो बेसिकली बात करता है कि प्राइवेटी प्रॉपर्टी की वजह से सोसाइटी में जो है दो क्लासेस इमर्ज हुई है, हैव्स एंड हैव्स not की। एक हैव्स का मतलब है जिनके पास रिसोर्सेज है, कैपिटलिस्ट क्लास, और हैव्स not है जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है, वर्कर जैसी क्लास। तो हैव्स वाली क्लास जो है वो डोमिनेट करती है सोसाइटी में, हैव्स not की क्लास को एक्सप्लॉइट करती है, और स्टेट जो है वो हैव्स की क्लास यानी डोमिनेंट क्लास जो कैपिटलिस्ट की क्लास है उसके इंटरेस्ट को ही प्रोटेक्ट करती है। क्लासिकल Marxism जो है वो रेवोल्यूशन के थ्रू कैपिटलिज्म को ख़त्म करना चाहता है और चाहता है एक ऐसा समाज बनाना जो स्टेट लेस हो, क्लास लेस हो। नियो Marxism को फ्रैंकफर्ट स्कूल भी कहा जाता है या क्रिटिकल स्कूल भी कहा जाता है, या कह सकते हैं कि क्रिटिकल थ्योरी में जो थिंकर्स आते हैं वही नियो Marxism में आते हैं। ये क्लासिकल Marxism को इस चीज़ को लेकर क्रिटिसाइज करते हैं कि क्लासिकल Marxism अपनी थ्योरीज को काफ़ी साइंटिफिक मानता है और जिसकी वजह से नियो मार्क्सिस्ट मानते हैं क्लासिकल Marxism की जो थ्योरी है वो डॉगमेटिक बन चुकी है, एक ऑर्थोडॉक्स Marxism ने जन्म दिया है। तो इसी चीज़ के वो अगेंस्ट है कि Marxism की पुरानी जो थ्योरीज है उसको बदलने की ज़रूरत है, आज सोसाइटी के हालात कुछ और है और उसी को ध्यान में रखते हुए नई थ्योरीज को जो है डेवलप करना चाहिए। और ये मार्क्स की इस प्रेडिक्शन को नहीं मानते कि कैपिटलिज्म जो है एक दिन कोलैप्स हो जाएगा। और नियो Marxism जो है वो आइडियोलॉजी पर ज़्यादा फोकस करता है, इकोनॉमिक्स पे इतना फोकस नहीं करता है। और ये वर्किंग क्लास को रेवोल्यूशनरी एजेंट नहीं मानता जैसे क्लासिकल मार्क्सिस्ट मानते थे। और ये सोसाइटी की सोशल प्रैक्टिसेस को क्रिटिसाइज भी करते हैं और एक्चुअल में चेंज भी लेकर आना चाहते हैं, सिर्फ थ्योरीज नहीं देना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि सोसाइटी में एक जो है बदलाव आए। अब क्लासिकल Marxism के थिंकर्स की बात करते हैं। सबसे पहले नाम आता है कार्ल मार्क्स का, जिनकी German ideology, poverty of philosophy, communist manifesto और contribution to the critique of political economy जैसी बुक्स आती है। फिर फ्रेडरिक एंजल्स का नाम आता है, जिन्होंने anti Dühring, the origin of the family, private property and state, dialectics of nature जैसी बुक्स लिखी। फिर वी आई लेनिन का नाम आता है, जिन्होंने what is to be done, imperialism, the highest stage of capitalism, the state and revolution जैसी बुक्स लिखी। इसके साथ लियोन ट्रॉट्स्की भी आते हैं, जिन्होंने results and prospects, history of the Russian revolution, revolution betrayed जैसी बुक्स लिखी। और फिर नाम आता है माओ ज़ेडोंग का, जिन्होंने on people's democratic dictatorship, on the ten major relationship या on the correct handling of contradiction among people जैसी बुक्स इन्होंने लिखी। अब बात करते हैं नियो Marxism के थिंकर की, जिसमें सबसे पहले नाम आता है थियोडर अडोर्नो का, जिन्होंने authoritarian personality, the pattern of the fascist propaganda, the meaning of the working through the past जैसी बुक्स लिखी। और फिर मैक्स हॉर्काइमर का नाम आता है, जिन्होंने eclipse of reason, between philosophy and social science और डायलेक्टिक ऑफ एनलाइटनमेंट जैसे मेन वर्क्स लिखे। फिर हर्बर्ट मार्क्यूस का नाम आता है, जिन्होंने reason and revolution, escape from freedom and one dimensional man जैसी इंपॉर्टेंट बुक्स दी। इसमें एक चीज़ ने आपने ध्यान रखना है कि नियो Marxism के थिंकर एनलाइटनमेंट और उसकी रैशनैलिटी और रीजन के आइडिया के अगेंस्ट थे, और इसलिए जैसे आप देख सकते हैं कि मैक्स हॉर्काइमर की बुक एक्लिप्स ऑफ रीजन की बात करती है, डायलेक्टिक ऑफ एनलाइटनमेंट की बात करती है। इसी तरह हर्बर्ट मार्क्यूस भी जो है वो रीजन एंड रेवोल्यूशन की बात करते हैं। सो, इनकी बुक्स में रीजन, एनलाइटनमेंट जैसे शब्द जो है वो आते हैं, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। अब हम जानते हैं Feminism के बारे में। Feminism एक पॉलिटिकल टर्म है जो सबसे पहले ट्वेंटी सेंचुरी में यूज़ की जाती है। Feminism आइडियोलॉजी बेसिकली दो बिलीफ्स पर आधारित है। पहली चीज़ वो ये मानते हैं कि वुमेन जो है अपने सेक्स की वजह से डिसएडवांटेज पोजीशन पे है सोसाइटी में, और वो सोशल प्रैक्टिसेस और कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशन जो वुमेन को डिसएडवांटेज पोजीशन पर रखती है उसको जो है ख़त्म किया जा सकता है और किया भी जाना चाहिए, ये फेमिनिस्ट मानते हैं। बेसिक जो themes है जिस पे Feminism फोकस करता है वो है जैसे कि रीडिफाइनिंग the politics. वो पॉलिटिकल को रीडिफाइन करना चाहते हैं जिसमें पॉलिटिक्स को ज़्यादा जो है पब्लिक स्फेयर के साथ एसोसिएट किया जाता है, लेकिन वो चाहते हैं कि पॉलिटिक्स को जो है वो पर्सनल स्फीयर के साथ भी जोड़कर देखा जाए। इसलिए Feminism का पर्सनल is political slogan जो है वो काफ़ी फेमस रहता है। इसके बाद ये पैट्रियार्की की बात करते हैं, सेक्स एंड जेंडर की बात करते हैं, इक्वालिटी और डिफरेंस की बात करते हैं। इक्वालिटी में ये कहते हैं कि वुमेन को जो है वो मेन के इक्वल जो है राइट्स मिलने चाहिए, और डिफरेंस में ये कहते हैं कि वुमेन की एक अपनी आइडेंटिटीज है, अपने इंटरेस्ट है। सो जो वुमेन और मेन में डिफरेंसेस होते हैं उसको रिमूव करने के लिए उसको सेलिब्रेट करने की बात करते हैं, वुमेन की स्पेशल आइडेंटिटी को सेलिब्रेट करने की बात करते हैं। अब हम जानते हैं Feminism की वेव्स के बारे में। चार वेव्स जो हैं वो Feminism की मानी जाती है। अलग अलग टाइम पर अलग अलग राइट्स की बात की जाती है, तो इसलिए अलग अलग वेव से Feminism को डिफाइन किया जाता है। फर्स्ट वेव जो एटीन फोर्टीज़ और एटीन फिफ्टीज़ में आती है, इसमें वुमेन्स को वोटिंग राइट दिए जाने की बात करते हैं, जिसमें वुमेन्स सफरेज मूवमेंट आती है। और ये एंड होती है जब वुमेन को वोटिंग राइट मिल जाते हैं न्यूजीलैंड में सबसे पहले एटीन नाइंटी थ्री में। इसमें Mary Wollstonecraft, J S Mill, Susan B Anthony जैसे थिंकर्स आते हैं। सेकेंड वेव नाइनटीन सिक्सटीज़ में आती है, इसमें वुमेन लिबरेशन की और जो मेन को राइट्स दिए जाते हैं वैसे ही इक्वल राइट्स की डिमांड की जाती है। पर्सनल is political का यहाँ पर स्लोगन काफ़ी फेमस होता है सेकंड वेव में। पर्सनल is political का स्लोगन जो है वो काफ़ी फेमस होता है सेकंड वेव में। सेकंड वेव के जो मेन थिंकर है वो है Betty Friedan, Kate Millett, Simone de Beauvoir और Susan Brown Miller. Third wave nineteen nineties में अरोज होती है, ये ज़्यादा रेस को लेकर फोकस होती है। थर्ड वेव की टर्म को कॉइन किया था रेबेका वाकर ने, और थर्ड वेव के जो मेन थिंकर है वो है Eve Ensler, Kimberle Crenshaw, Amy Richards. Fourth wave दो हज़ार बारह में आती है और ये सेक्सुअल हरासमेंट, बॉडी शेमिंग या रेप कल्चर पर ज़्यादा जो है फोकस्ड है। इसमें सोशल मीडिया पर अपने इश्यूज़ को ज़्यादा रेस किया है फोर्थ वेव में। इसमें रेबेका सोलनिट, जेसिका वालनेटी और लॉरा बेट्स जैसे थिंकर्स जो है इसमें आते हैं। Feminism के जनरली इंपॉर्टेंट थिंकर कौन से हैं वो जानते हैं, जिसमें पहला नाम आता है मैरी वॉलस्टोनक्राफ्ट का, जिनकी book Vindication of Rights of Women जो है, जिसको जो है फर्स्ट टेक्स्ट माना जाता है मॉडर्न Feminism का। साइमन दी बिवेयर जिनकी सेकंड सेक्स बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। Kate Millett sexual politics nineteen seventy में पब्लिश होती है। जूलियट मिशेल जिन्होंने women's estate, psychoanalysis, feminism और फेमिनिन सेक्सुअलिटी जैसे मेन वर्क लिखे हैं। और लास्ट शुलामित फायरस्टोन जिनका एक इंपॉर्टेंट वर्क काफी फेमस है वो है the dialectic of sex जो नाइनटीन सेवेंटी में पब्लिश होता है। अब हम बात करते हैं Ecologism की। Ecologism जो टर्म है वो कॉइन की थी जर्मन के एक जोलॉजिस्ट ने जिनका नाम था अर्नेस्ट हैकल। एटीन सिक्सटी सिक्स में इसको कॉइन किया गया था। मॉडर्न Ecologism जो है वो इमर्ज होती है as an ideology nineteen sixties में, जब एनवायरनमेंट डैमेज को पहली बार जो है लोगों के द्वारा नोटिस किया गया था। ये जो आइडियोलॉजी है ये इस चीज़ को लेकर बात करती है कि हमें नेचर को इंटरकनेक्टेड होल समझना होगा, यानी नेचर में ह्यूमंस भी आते हैं, नॉन ह्यूमंस भी आते हैं और इनएनिमेट वर्ल्ड भी आता है, इसका मतलब है नॉन लिविंग थिंग्स भी आती है। सिर्फ हम ये समझना कि नेचर में सबसे इंपॉर्टेंट बीइंग जो है वो ह्यूमन बीइंग है, ये कहना गलत है। ह्यूमंस, नॉन ह्यूमंस और नॉन लिविंग तीनों को साथ में देखना होगा। Ecologism जो है एक ऐसी आइडियोलॉजी है जो इंडस्ट्रियलाइजेशन के अगेंस्ट इमर्ज होती है। इसके जो basic themes हैं उसमें से सबसे पहला थीम आता है इकोलॉजी का। इकोलॉजी में हम डीप इकोलॉजी और शैलो इकोलॉजी को पढ़ते हैं, और ये मेरा अगला सवाल रहा आपके लिए कि इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है डीप इकोलॉजी और शैलो इकोलॉजी में। और दूसरा जो इसका थीम है वो है होलिज्म। होलिज्म का मतलब है ये नेचर को एज ए होल समझता है, जिसमें ह्यूमंस, नॉन ह्यूमंस और नॉन लिविंग बीइंग्स सभी आ जाते हैं, जैसे मैंने बताया। और इस सस्टेनेबिलिटी की बात कर, यानी हमें जो अर्थ के रिसोर्सेज को इस तरह से यूज़ करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा देर अर्थ में जो है लाइफ सस्टेन रह सके। एनवायरमेंटल एथिक्स की बात करता है, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की बात करता है। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का मतलब है कि इंसान जो है अपने फिजियोलॉजिकल नीड से ऊपर उठ के जो है वो नेचर के बारे में भी सोचे। अब हम बात करते हैं Ecologism के थिंकर्स की। सबसे पहले नाम आता है ई एफ शूमेचर का, जिन्होंने स्मॉल is beautiful nineteen seventy three में बुक पब्लिश की। फिर जेम्स लवलॉक का नाम आता है, जिन्होंने एक बहुत ही फेमस आइडिया गया हाइपोथेसिस का आइडियाज दिया था, जिसमें वो ये कहते हैं कि अर्थ एक लिविंग बीइंग है, जिसमें वो अपने आप को सेल्फ रेगुलेट करती रहती है, इसमें चेंजेस जो है आते रहते हैं। इनके जो मेजर वर्क है वो है गया, जो नाइनटीन सेवेंटी नाइन में पब्लिश होता है, और the edges of गया जो नाइनटीन एटी नाइन में पब्लिश होता है। फिर मुरे बुकचिन का नाम आता है। जब भी मुरे बुकचिन का नाम आएगा सोशल इकोलॉजी का नाम आएगा। ये सोशल इकोलॉजी के मेन थिंकर है। इन्होंने post scarcity anarchism, the ecology of freedom और रीमेकिंग जैसे सोसाइटी जैसे इंपॉर्टेंट वर्क लिखे हैं। और Ecologism के थिंकर है जैसे कि रेचल कार्सन, जिन्होंने सबसे पहले ये बताया था कि कुछ केमिकल्स को या पेस्टिसाइड्स को यूज़ करते हुए हम एनवायरनमेंट का नुकसान कर रहे हैं, उसकी वजह से हमारे में भी, ह्यूमन बींग्स में भी जो है बीमारियां बढ़ रही है, इसलिए इस चीज़ की ओर ध्यान देना चाहिए। इनकी फेमस बुक है the silent spring, जो नाइनटीन सिक्सटी टू में आती है। कार्लाइन मर्चेंट जैसी फेमिनिस्ट थिंकर जो है वो जेंडर ओप्रेशन और डेथ ऑफ नेचर में एक लिंक देखती है। वो ये मानते हैं कि नेचर को अभी तक हमने मेल सेंट्रिक व्यू से ही समझने की कोशिश की है, और जब तक हम इसको मेल सेंट्रिक व्यू से ही समझने की कोशिश करेंगे हम इसको डैमेज पहुंचाते रहेंगे, जिसकी वजह से नेचर की डेथ ही रहेगी, उसको कभी भी हम जो है रिवाइव नहीं कर पाएंगे। डेथ ऑफ नेचर इनका फेमस वर्क है। रेडिकल इकोलॉजी भी इन्होंने लिखा है, नाइनटीन नाइंटी वन में पब्लिश होता है। अब हम बात करते हैं रुडोल्फ बैरो की, जो जाने जाते हैं कि Socialism और इकोलॉजिकल थ्योरीज जो है उनको रिकनसाइल करते हैं, उनको एक जगह लेकर आते हैं। और इनकी बुक का नाम है Socialism एंड सर्वाइवल, और इसके साथ वो रेड टू ग्रीन भी लिखते हैं, यानी ये चाहते हैं कि जो Socialism की आइडियोलॉजीज है, Socialism के जो प्रिंसिपल है और जो Ecologism के प्रिंसिपल है उसको किसी तरह से साथ लेकर जाया जाए, इसलिए रेड टू ग्रीन की ये बात करते हैं, यानी Socialism से एनवायरनमेंट की बात करते हैं। Building the green movement nineteen eighty six में इनकी बुक पब्लिश होती है। अब हम बात करते हैं Multiculturalism की।
Multiculturalism टर्म सबसे पहले कनाडा में नाइनटीन सिक्सटी फाइव में यूज़ की जाती है ताकि जो कल्चरल डाइवर्सिटी का इशू है उसको डिफाइन किया जा सके, उसको टैकल किया जाए जा सके, इसलिए मल्टीकल्चरलिज्म को यूज़ किया जाता है। लेकिन मल्टीकल्चरलिज्म पॉपुलर कब होती है? जब यू एस ए में ब्लैक मूवमेंट्स चलती है, तब जाकर ही मल्टीकल्चरलिज्म पॉपुलर होती है और ये मूवमेंट्स भी नाइनटीन सिक्सटीज़ के टाइम पर ही आती है। मल्टीकल्चरलिज्म ये बात करता है कि डाइवर्सिटी, रेशियल, एथनिक और लैंग्वेज डिफरेंसेस पाए जाते हैं, लेकिन ये डिफरेंसेस को जो है सेलिब्रेट करता है। ऐसे डिफरेंसेस समाज में होने चाहिए और हमें इन डिफरेंसेस को जो है सेलिब्रेट करना चाहिए, ये मल्टीकल्चरलिज्म कहता है। मल्टीकल्चरलिज्म जो है वो डिफरेंट कल्चरल ग्रुप्स के इंटरेस्ट को प्रमोट करना चाहता है। इसके जो basic themes है वो है politics of recognition, culture and identity, minority rights और डाइवर्सिटी की बात करता है। अब हम मल्टीकल्चरलिज्म के कुछ थिंकर्स की बात करते हैं। सबसे पहले नाम आता है विल कमिल का, जो तीन मल्टीकल्चरल राइट्स की बात करते हैं, जैसे कि कल्चरल राइट्स, पॉलीएथनिक राइट्स, दूसरा सेल्फ गवर्नमेंट राइट्स, तीसरा स्पेशल रिप्रेजेंटेशन राइट्स। और इनका जो मेजर वर्क है वो है Liberalism, कम्युनिटी एंड कल्चर, जो नाइनटीन एटी नाइन में पब्लिश होता है, और मल्टीकल्चरल सिटीजनशिप जो नाइनटीन नाइंटी फाइव में पब्लिश होता है। दूसरे थिंकर है एडवर्ड सैद, जहां इसको एडवर्ड सैयद भी कहा जाता है। ये पोस्ट कॉलोनियल थ्योरी के फाउंडिंग फिगर माने जाते हैं। ओरिएंटलिज्म इनका मोस्ट फेमस वर्क है, नाइनटीन सेवेंटी एट में पब्लिश होता है। कल्चर एंड इंपीरियलिज्म इनका वर्क नाइनटीन नाइंटी थ्री में पब्लिश होता है। और भी मल्टीकल्चरलिज्म के थिंकर है, जैसे इंपॉर्टेंट थिंकर है चार्ल्स टेलर। चार्ल्स टेलर ने जो है वो सबसे पहले बात की थी मल्टीकल्चरलिज्म में पॉलिटिक्स ऑफ रिकॉग्निशन की, जिसमें वो चाहते हैं कि हर कल्चरल ग्रुप को और उनके इंटरेस्ट को, उनके नीड्स को, उनके राइट को हमें रिकॉग्नाइज करना चाहिए, इग्नोर नहीं कर सकते। पॉलिटिक्स ऑफ रिकॉग्निशन ये है। Sources of the self nineteen eighty में इनकी बुक आती है और फेमस बुक इनकी है the politics of recognition जो नाइनटीन नाइंटी फोर में आती है। Then नाम आता है भीखू पारेख का। भीखू पारेख जो है वो भी मल्टीकल्चरलिस्ट है और वो Liberalism के यूनिवर्सलिस्ट के आइडिया को जो है रिजेक्ट करते हैं। वो मानते हैं सोसाइटी में जो है हमें सिर्फ इंडिविजुअल को समझते हुए या सिर्फ इंडिविजुअल को बेसिक लेते हुए सारी थ्योरी नहीं देने चाहिए। अलग अलग तरह के ग्रुप्स जो है सोसाइटी में पाई जाते हैं, सोसाइटी में काफ़ी कल्चरल डाइवर्सिटी पाई जाती है, उनकी नीड्स को देखते हुए, उनके इंटरेस्ट को देखते हुए हमें थ्योरीज बिल्ड करनी चाहिए, हमें वैसे इंस्टीट्यूशन बनाने चाहिए। सो कल्चरल डाइवर्सिटी को हम इग्नोर नहीं कर सकते। सो, इसीलिए वो कहते हैं कि ह्यूमन नेचर की कम्प्लेक्सिटी को अगर हमने समझना है तो सोसाइटी में जो डिफरेंट कल्चर पाए जाते हैं इस चीज़ की ओर भी हमें ध्यान देना होगा। तो सोसाइटी में जो डिफरेंट कल्चर पाए जाते हैं इस चीज़ की ओर भी ध्यान देना होगा। रीथिंकिंग मल्टीकल्चरलिज्म इनका मेजर वर्क है जो टू थाउजेंड में पब्लिश होता है। और अगला क्वेश्चन आपके लिए ये है कि भीखू पारेख ने मल्टीकल्चरलिज्म का एक मॉडल दिया था, उस मॉडल का, उस अप्रोच का क्या नाम था, वो आपने कमेंट करके बताना है।
अब हम बात करते हैं पोस्ट मॉडर्निज्म की। पोस्ट मॉडर्निज्म जो आइडियोलॉजी है वो नाइनटीन सेवेंटीज़ में यूरोप में इमर्ज होती है और ये बेसिकली किस चीज़ की बात करती है? ये ऑब्जेक्टिव रियलिटी के अगेंस्ट है। साइंटिफिक ट्रूथ, जो साइंस किसी तरह की कोई डिस्कवरी करती है, इन्वेंशन करती है, वो हमेशा सत्य नहीं होता, इसकी बात करती है। इवन ये मानते हैं रीज़न और लॉजिक जो हम मानते हैं वो भी यूनिवर्सली वैलिड नहीं होते, यानी रीज़न एंड लॉजिक जो है वो भी जो है टाइम एंड स्पेस चेंज करने की वजह से वो चेंज हो सकते हैं, तो इसलिए रीज़न एंड लॉजिक भी जो है वो भी यूनिवर्सली वैलिड नहीं है। ये मानते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी और यहाँ तक कि रीज़न और लॉजिक भी जो है वो ह्यूमन प्रोग्रेस का व्हीकल नहीं है। ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी को संदेह की नज़र से देखते हैं और मानते हैं कि जो इस्टेब्लिश पावर है उसका ये एक इंस्ट्रूमेंट है, यानी साइंस और टेक्नोलॉजी कैसी डिस्कवरी, कैसी इन्वेंशन करना चाहती है, कौन सी नॉलेज या इंफॉर्मेशन समाज में देना चाहती है, ये जो पावर में बैठे हैं वो डिसाइड करते हैं। दूसरी बड़ी चीज़ ये मानते हैं कि ह्यूमन नेचर जैसी कोई चीज़ नहीं है, ह्यूमन नेचर जो है फिक्स नहीं होता है, ह्यूमन नेचर सोशली डिटरमिन किया जाता है। हम पैदा होकर ही कोई ह्यूमन नेचर नहीं लेकर आते, हमारा ह्यूमन नेचर जो है, हमारा जो बिहेवियर है वो सोशली डिटरमिन होता है, सोशली कंस्ट्रक्ट होता है। समाज ने जो है ह्यूमन वैसा बनाया है। इसके जो basic themes हैं, ये स्केप्टिसिज्म ब्रॉडर इसका थीम रहता है, यानी हर एक चीज़ को शक की निगाह से देखते हैं, कोई भी थ्योरी को, कोई भी लॉजिक या रीज़न को कंफर्मेशन नहीं देते, हमेशा के लिए सत्य नहीं मानते हैं। ये सब्जेक्टिविज्म की बात करते हैं, जिसका मतलब है टाइम और स्पेस चेंज होने के साथ जो है थ्योरीज भी बदलती रहती है, रीज़न भी बदलते रहते हैं। डिस्कोर्स की बात करते हैं और डीकंस्ट्रक्शन के आइडिया की बात करते हैं। डिस्कोर्स का आइडिया बेसिकली मिशेल फूको ने काफ़ी एक्सप्लेन किया है और डीकंस्ट्रक्शन का जो नाम है वो दरीदा के साथ एसोसिएट किया जाता है। अब इसके मेन थिंकर्स देखते हैं पोस्ट मॉडर्निज्म के कौन से हैं। सबसे पहले फ्रेडरिक निश्चे आते हैं और इनको पोस्ट मॉडर्निज्म के प्रीकर्सर माना जाता है। तो मतलब अगर हम देखें कि पोस्ट मॉडर्निज्म का ओरिजिन कहाँ से होता है तो फ्रेडरिक नीचे के थॉट से वहाँ से शुरुआत मानी जाती है, होती है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं विल को। Will to power इनका एक इंपॉर्टेंट स्लोगन है, जिसमें ये कहते हैं कि जो लोग हैं वो अपनी दुनिया खुद बनाते हैं, अपनी वैल्यूज़ जो हैं वो खुद क्रिएट करते हैं। इसलिए ये एक फेमस स्लोगन भी देते हैं डेथ ऑफ गॉड, जिसमें ये कहते हैं कि अगर ह्यूमन बीइंग जो है अपना वर्ल्ड खुद क्रिएट कर सकता है, अपनी वैल्यूज़ खुद क्रिएट कर सकता है, तो फिर हमें गॉड की क्या ज़रूरत है। बियॉन्ड गुड एंड इविल इनकी फेमस बुक है। मार्टिन हेडेगर सेकंड थिंकर है पोस्ट मॉडर्निज्म के, जिन्होंने बीइंग एंड टाइम जैसी बुक दी है। फिर इसमें लोतार्ड आते हैं। लोतार्ड जो है वो पोस्ट मॉडर्न टर्म को सबसे पहले ऐसे थिंकर थे जिन्होंने पॉपुलराइज किया। पोस्ट मॉडर्निज्म को अगर ये ब्रीफली डिफाइन करें तो ये कहते हैं कि पोस्ट मॉडर्निज्म का मतलब है कि ये मेटा नैरेटिव्स में नहीं मानते हैं। Liberalism की थ्योरी, Marxism की थ्योरी, रियलिज्म की थ्योरी, ये सारी थ्योरीज जो है ये मेटा नैरेटिव्स की थ्योरी है। यानी ये थ्योरीज ये मानती है कि इनके जो आइडियाज़ है, जो इनकी थ्योरीज है, उसके बेसिस पर ही जो है पूरे दुनिया में जो भी घटनाएं हो रही है, जो भी चीज़ें हो रही है, उन सभी चीज़ों को समझा जा सकता है। तो लियोटार्ड मानते हैं पोस्ट मॉडर्निज्म इस चीज़ के अगेंस्ट है, मेटा नैरेटिव्स को वो नहीं मानता पोस्ट मॉडर्निज्म, वो सब्जेक्टिविटी को मानता है। और इनकी जो फेमस बुक है वो है पोस्ट मॉडर्न कंडीशन, जो नाइनटीन सेवेंटी नाइन में पब्लिश होती है। मिशेल फूको का नाम आता है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट वर्क लिखे हैं जैसे madness and civilization, discipline and punish, the history of sexuality, और फिर जैकुस दरीदा का नाम आता है जिन्होंने writing and difference, margins of philosophy, spectres of Marx जैसे इंपॉर्टेंट वर्क दिए हैं। और लास्ट थिंकर है रिचर्ड रॉटी, जिन्होंने philosophy and the mirror of nature, consequences of pragmatism और कॉन्टिजेंसी, आयरनी और सॉलिडेरिटी जैसे वर्क्स जो है इन्होंने लिखे हैं। उम्मीद करता हूं आपने इस वीडियो के जरिए काफ़ी अपने फैक्ट्स को कंसोलिडेट कर लिया होगा। और जो भी मैंने क्वेश्चन पूछे हैं, चार क्वेश्चन पूछे हैं, उसको कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा और अपना गिफ्ट जो है वो ले लीजिएगा। इस लेक्चर की आप पीडीएफ वीडियो की डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.